दोस्तों, R Maurya चैनल में आपका स्वागत है। गलसुआ parotitis mumps या कंठमाला जिसे कहते हैं, तो ये क्या होता है मैं आज इस पर चर्चा करूंगी। दोस्तों, ये वायरस के द्वारा होने वाला रोग है और यह बहुत ही दर्द युक्त होता है, बहुत कष्टदायक होता है, क्योंकि इसमें सिर्फ गाल या कान के नीचे ही दर्द नहीं होता, बल्कि दांतों में दर्द होता है, सर में दर्द होता है और जो रात होती है वो ज़्यादा कष्टदायी होती है। इसका जो मेन कारण होता है दोस्तों, ये होता है कि इन्फेक्शन के कारण। ये वायरल इन्फेक्शन होता है और ये कम्युनिकेबल डिजीज़ होता है, मीन्स एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में लगने वाला ये रोग है। जब व्यक्ति बात करते हैं तो उनके जो मुंह से छोटे-छोटे बूंद पड़ जाते हैं, छींटे पड़ जाते हैं, उससे ये इन्फेक्शन फैल जाता है। अगर किसी का जूठा पानी पी लेते हैं उससे भी होता है। खाने पीने की चीज़ गंदी होती है उसका सेवन करते हैं उसके वजह से होते हैं, या छींकने खांसने से भी ये रोग फैलता है। दोस्तों, इसका लक्षण, लक्षण इसका तुरंत तो आप समझ नहीं पाएंगे और जब तक समझ पाएंगे तब तक ये बहुत ही पेनफुल हो जाता है, दर्द भरा हो जाता है। इसमें कान के निचले और गाल के बीच में दर्द होता है, स्वेलिंग होती है, कभी-कभी वहाँ पर रेडनेस भी बना रहता है। निगलने में बहुत दिक्कत होती है, पानी पीने में या कुछ अगर आप खा रहे हैं तो उसको आप निगल नहीं पाते हैं। बहुत तेज बुखार आ जाएगा, सिर में दर्द होगा और कानों में एक अजीब सा टन-टन करके दर्द होगा। ये बहुत सारे लक्षण होते हैं। दोस्तों, इसका बचाव बहुत ही ज़रूरी होता है, इसलिए ये छोटे बच्चों में बचाव के लिए एम एम आर जो वैक्सीनेशन होता है वो कराना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि एम का मतलब मीजल्स, सेकंड एम का मतलब मम्प्स और थर्ड आर का मतलब रूबेला। ये 2 वर्ष से 12 वर्ष के बच्चों में बहुत ही अधिक होता है। ये बड़ों में भी होता है, लेकिन इसका असर दूसरे ग्लैंड पर पड़ता है, जिससे बहुत तरह की आगे चलकर प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। दोस्तों, इससे बचने का उपाय तो समझ लिए हम लोग।
अब समझते हैं कि अगर इस तरह की प्रॉब्लम हो जाती है तो करना क्या चाहिए। तो पहली चीज़ है कि आप कुछ बचाव कर सकते हैं, कुछ आराम दे सकते हैं। उसके लिए आपको लिक्विड डाइट लेना चाहिए, तरल पदार्थ लेना चाहिए। आप ठोस बिल्कुल कोई चीज़ खाने का प्रयत्न ना करें। पहली चीज़ आप निगलने में भी परेशान हो जाएंगे और दूसरी चीज़ वहाँ पे छोटा सा भी रगड़ खा जाएगा तो ये घाव बढ़ जाएगा। आप कोई भी जो खाद्य पदार्थ वो खट्टा है उसको बिल्कुल ना लें, खट्टेपन से इसका प्रदाह बढ़ जाता है। आप बहुत सॉलिड चीज़ तो मैंने मना किया है, साथ में किसी फल का रस भी ना लें, ये भी इन्फेक्शन को और ज़्यादा बढ़ा देता है। इसके लिए आपको कुछ जो ट्रीटमेंट लेना है मैं बताती हूँ कि आप गर्म पानी कर लें, उस गर्म पानी में थोड़ा सा नमक डाल लें और उसका गार्गिल करें। अगर आप मार्केट से जो एक सोल्यूशन होता है ओरल फ्रेशनर सोल्यूशन, जो बेटाडीन कई नामों से आता है, उसको ला सकते हैं। गर्म पानी में उसका चार ड्रॉप डाल के और गार्गिल कुल्ली करें। अगर वो भी नहीं है तो आप लौंग को गर्म पानी में बॉयल कर लीजिए और उसका एक हल्का सा रंग निकल आएगा, एकदम भूरे कलर का। फिर उसको हल्का करके, ज़्यादा गर्म भी नहीं यूज़ करना है क्योंकि उससे भी तकलीफ़ होगी या जलन होगी, तो उसको एक गुनगुने स्थिति में रखकर उससे आप कुल्ली करें, कई बार कुल्ली करें, इससे बहुत राहत मिलेगी। दोस्तों, कुछ मैं घरेलू उपचार बताती हूँ कि अगर आप पानी से गार्गिल कर रहे हैं, साथ में आप पेस्ट वहाँ पर लगा लें और ये पेस्ट आपको अदरक का बनाना है, कहीं मार्केट में भी नहीं जाना है, अदरक का पेस्ट बना लें और जहाँ पर सूजन का एरिया है, जो क्षेत्र है, वहाँ पर एक लेप लगा लें। उस लेप को कम से कम थर्टी टू फोर्टी फाइव मिनट्स तक रखें। दूसरी चीज़ कि आप वहाँ पर पीपल या बरगद की जो कोमल पत्तियाँ होती हैं उसको घी में आप सेक लीजिए और एक थोड़ा सा वार्म रहे, थोड़ा सा ही सिर्फ वो गर्म रहे, उसको आप बांध लीजिए। इससे बहुत ही आराम मिलेगा क्योंकि इसका जो गुणकारी जो चीज़ है वो है कि ये तो स्वेलिंग को कम ही करेगा, साथ में पेन को, दर्द को भी कम करेगा, तो इसको आप ले सकते हैं। अगर बुखार बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है और ये ठीक नहीं हो रहा है तो आप एक बार डॉक्टर को ज़रूर दिखा दें। दोस्तों, कुछ लोग जो ग्रामीण क्षेत्र में और आज भी हमारे जो बुज़ुर्ग दादी और माताएं हैं, जो गांव में दादाजी लोग हैं, तो कहते हैं गलसुआ माई।
ठीक है, ये माई के नाम से एक उनको बचाव करने का बहुत अच्छा अवसर मिल जाता है, क्योंकि इसमें इन्फेक्शन के चांस होते हैं, तो माई के नाम से ही सही वो ना जूठा खाते हैं और ना खिलाने देते हैं। तो इससे एक बहुत बड़ा बचाव होता है कि जो इसका इन्फेक्शन है, कम्युनिकेबल डिजीज़ है कि एक से दूसरे में फैलना, तो उसको कंट्रोल कर लिया जाता है। यही कारण है कि गांव में ऐसी बीमारियों का नाम माताजी रख देते हैं, जिससे कम से कम डर की वजह से ही, एक भय की वजह से ही हम वो सारे बर्ताव करें जिसकी वजह से दूसरे व्यक्ति में ये बीमारी ना लग सके और ये बहुत लंबे समूह में ना पहुंच सके। दोस्तों, आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी और अगर अभी तक आप R Maurya चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों कर लीजिए। मैं ऐसी बहुत सारी वीडियो लेकर आती हूँ और आप अगर कुछ अगर पूछते हैं मैं ज़रूर बताती हूँ। लाइक करना, शेयर करना तो आपका काम है, कमेंट्स तो आप यूं ही करते ही रहते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद।